किसी भाई ने पाकिस्तान से सवाल किया है, ये पूछ रहे हैं कि कि क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबी अव्वल को ही पैदा हुए थे? क्या इनकी कोई आ, सही Hadith में कहीं मौजूद है? देखिए मेरे भाई, 12 रबी अव्वल अगर हम सहा सित्ता पढ़ते हैं तो हमें इसका कहीं प्रूफ नहीं मिलता कि 12 रबी अव्वल है। अच्छा, ये 12 रबी अव्वल कहाँ से आया है? ये अगर हम सबसे पहली सीरा पढ़ते हैं इब्न इसहाक की, तो उन्होंने एक एस्टीमेट और अप्रॉक्सीमेट डेट बताई थी, जिनमें से एक बारह नौ था, बारह थी और ग्यारह थी और काफ़ी और डेटें थी। उन्होंने क्या था, तो उन्होंने बोला था कि जो करीब तरीन हमें फ़ील हो रही है तो अप्रॉक्सीमेटली 12 रबी अव्वल है। तो 12 रबी अव्वल जो नंबर है ये कहीं सही Hadith में ये मौजूद नहीं है। ये एक अप्रॉक्सीमेट डेट थी जो इब्न इसहाक ने सबसे पहले उनकी सीरत की किताब में ये लिखा था। फिर उसके बाद ये चीज़ पॉपुलर हो गई दुनिया भर में कि 12 रबी अव्वल में पड़ी। लेकिन जितने भी स्टूडेंट्स ऑफ नॉलेज हैं वो समझते हैं कि ये 12 रबी अव्वल उनकी तारीख नहीं है। लेकिन अगर हम सही Hadith में इनकी निशानियाँ देखें कि वो कौन से दिन पैदा हुए थे, हमें सही Hadith में मिलता है कि एक बद्दू आए थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, उन्होंने पूछा था कि आपकी तारीख़ के बारे में, तो उन्होंने कहा था कि मैं सोमवार को पैदा हुआ था, मंडे को, और जो सूरत अल-फ़ील है, अलम तरा कैफ़ फ़अला रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, जिससे ये पता चलता है कि it is called as an the year of elephant, और और वो मंडे का दिन था और इसी दिन पहले दिन वही आई थी। तो ये कुछ निशानी है जिससे पता चलता है कि मंडे के दिन पैदा हुए थे, लेकिन डेट 12 तारीख नहीं है। हाँ, लेकिन ये चीज़ कंफर्म है कि 12 तारीख उनकी वफ़ात का दिन था।